सबसे पहले हम अपनी फाइल को लेते हैं और देखे हमने डिजाइन डेडी किया हुआ है और इस डिजाइन में मैंने फाइल का साइज जो है वो 43 इंच का रखा है और वीट थी इसकी जो है एफोर ही है अगर आप देखेंगे तो यह 42 इंच बाइ 8.25 इंच का हमारा पेज का साइज है इसमें साथ लैनियाड है और डिजाइन हमने रेडी किया हुआ है ताकि वीडियो लंबा ना हो यह देखें यह 42 बाइ 0.8 यह एक लैनियाड का साइज था और पूरे पेज का साइज की अगर बात करें तो 8.25 और प्रिंट कमांड देंगे प्रिंटर हम लोग एप्सन का 6 कलर प्रिंटर यूज करते हैं 805 एल 805 इसमें कुछ सेटिंग आपको करनी पड़ेगी यह मैं आपको दिखाता हूं देखिए यहां पे आपको देखिए यहां पे जाने के बाद एक आपको नाम दे देना है लैनियाड या कुछ भी आप अपनी पसंद का रख सकते हैं यहां पे साइज जो यह जो साइज है इसको हमने 42 इंच करना है कस्टम साइज नॉर्मली हम जैसे देते हैं एफ और नहीं करना तो कस्टम साइज करने के बाद लैनियाड के नाम से इसको सेव कर दिया हमने और ओके करने के बाद इसको लैंड्सकेप में देंगे हम लोग और प्रिंट क्वालिटी हाई रखेंगे और नॉर्मली हम लोग जैसे प्रिंटिंग कमांड देते हैं बागी सब वैसे ही रखेंगे प्रीव्यू मैंने कर दिया है ताकि प्रिंट निकलने से पहले हमें प्रीव्यू नजर आ जाए और यह देखिए यहां पे हमे ने मीरर ये देखिए प्रिव्यू में पूरा आपका नज़र आना चाहिए ये आप ध्यान रखें और यहां से हमने प्रिंट कमांड दे देनी है प्रिंट कमांड देने के बाद यहां पे प्रिव्यू देख लेते हैं एक बार कि प्रिव्यू कैसा आएगा यह कमांड चली गी है प्रिंट की और यह प्रीविवू हमें नजर आ रहा है प्रिंट हमने देदिया है अब प्रिंटर में हम लोगों ने एक यहां पे आपने धियां देना है कि हमने सब्लिमेशन का रोल आता है उसमें से हमने 42 इंच का एक रोल में से शीट काटके इस प्रिंटर में लगा देनी है और प्रिंट हम चालू कर चुके हैं और ये प्रिंट जो निकलेगा भी 42 इंच में ही निकलेगा ये दिक आप्सन का six color printer हम यूज कर रहे हैं प्रिंट चालू हो गया है स्टार्ट हो चुका है प्रिंट और यह देखिए हमने वीडियो को फास्ट फॉर्वर्ड कर दिया है ताकि वीडियो ज्यादा लंबा ना हो और यह प्रिंट निकलना स्टार्ट हो चुका है देखिए यह साथ लैनियाड 20 mm के हम अभी निकाल रही है इसमें एक लैनियाड 20 mm लैनियाड 20 mm 16 mm 12 mm का आता है आप लैनियाड के साइस के इसाब से कोई भी डिजाइन बनाके इसमें निकाल सकते हैं कोई भी मैल्टी किलर नॉर्मली सारा गाम वैसा ही है जैसे टीशेट पर हम लोग करते हैं सप्लिमेशन इंक का यूस किया गया है इसमें दोस्तो अगला वीडियो में डालने वाला हूँ डेक्स्टोप स्क्रीन प्रिंटिंग मशीन पर जिससे आप किसी भी राउंड शेप की आईटम पर प्रिंट कर सकते हैं और साइड में जो बैल आइकन है उसको प्रेस करें जिससे मैं जब भी नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगा आपको वह नोटिफिकेशन आ जाएगा और ये वीडियो आपको कैसा लगा और कुछ भी आपके सजेशन है तो प्लीज कमेंट कीजिए बाकी इसमें आप चाहें तो फॉर कलर पिंटर भी यूज़ कर सकते हैं ये वाला जो छिक्स कलर पिंटर है नॉर्मली एल एट जिरो फाइव इसकी कोस्ट राउंड पंदरह से सत्रह हजार के बीच में आती है और फॉर कलर पिंटर अगर आप यूज़ करेंगे तो उसकी स आताथ हजार का कोई प्रिंटर आ जाएगा कमांड सेम आपने वैसे ही देनी है जैसे इसमें दिया है और यह दिए प्रिंट जो है वो बस फाइनल प्रिंट निकल चुगा है इसमें पूरा 42 इंच का और यह हमने हीट प्रेस मशीन यूज़ किया नॉर्मली जो टी शेट प्रिंट हम करते हैं उसके लिए 16 इंच भाई 24 इंच वाली देखे इसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि 16 इंच 24 इंच से कैसे प्रिंट करना है हीट प्रेस करनी है और 15 इंच भाई 15 इंच से भी आपको क प्रिंट कर लेते हैं रिबन को कि रिबन भी हमने पूरे 42 इंच में जो है कटिंग कर लिया है रोल में से और जहां तक हीट प्रेस मशीन की में बात करूं तो इसमें अपने जो टेमपरेचर सेट करना है वो 200 डिग्री 200 डिग्री में रखना है और टाइम एराउंड हम 70 सेकिंड रखते हैं इसमें और एक तर यह हमने रिबन को इसमें पेस्ट कर दिया था सप्लिमेशन पेपर के रोल में और उसके बाद हम लोग पहले आदा पॉर्शन इसमें लगाने के बाद हीट प्रेस करेंगे और यह हमने स्टार्ट कर दिया है देखिए 200 डिगरी और यह थोड़ा सा हमने फास्ट फर्वरड किया हुआ है ताकि वीडियो ज्यादा लंबा नहों यह हमारा अभी आदा रिबन जो है वो लैनियाड ट्रास्फर हो चुका है और अब इसको आराम बस इसका थोड़ा सा जान रखेंगे कि इसको आराम से खोलना है आपने ज़्यादा तेजी से नहीं खोलना ताकि वो थोड़ा सा हिल ना पाए उसके बाद आप इसको थोड़ा सा नेक्स्ट पार्ट जो है इसका उसको सेंटर में लाने के बाद आप इसको एक बार फिर से प्रेस करेंगे देखे फरक सिरफ इतना है कि इसको आपने रिबन को दो बार में हीट प्रेस किया है और 42 इंच वाली जो हीट प्रेस मशीन है उसमें आपको एक बार प्रेस करना पड़ता है लेकिन अगर मैं रेट की बात करूं तो ये वाली जो हीट प्रेस मशीन है 24 वाई 16 इंच वाली इसका कॉस्ट एराउंड 15 से 17 हजार के बीच में आपको मिल जाएगा और जो लैनियाड प्रेंटिंग हीट प्रेस मशीन है उसका प्राइस की अगर मैं बात करूं तो आपको 40 तू 50 थाउजन या 55 थाउजन के आसपस मिलेगी तो कॉस्टिंग जो है ठी टाइमस ज्यादा हो जाएगी तो अब ही हम स्टार्टिंग में ये मशीन यूज़ करके काम स्टार्ट कर सकते हैं आप और जब आपको लगेगी हाँ आपका रूटीन में काम आ गया है और काफी काम आ गया है तो आप दूसरी मशीन भी ले सकते हैं जिसमें सिंगल टाइम में आपके प्रेसिंग हो सके ये देखिए बिल्कुल अच्छे से इसके उपर ट्रास्फर हो गया अब मैं आपको दिखाता हूँ छोटी पंदरा इंच भई पंदरा इंच की मशीन इसमें और उस मशीन में सिर्फ इतना ही फर्क है कि इसमें आपको तीन बार में प्रिंट करना पड़ेगा तीन बार में हीट प्रेस करना पड़ता है इसमें और उसमें हमें दो बार में करना पड़ता है तो थोड़ी सी मेहनत आपको इसमें ज्यादा करनी पड़ेगी यह हमने फर्स टैम इसमें लगा दिया है और इस हीट प्रेस मशीन की बात करूँ तो इसमें और उसमें इतना फर्क है कि यह फेरनाइट में काम करती है और टेमपरेचर इसका और 16, 24 की जो हीट प्रेस मशीन है वो डिग्री में भी आप सेट कर सकते हैं और फेरनाइट में भी सेट कर सकते हैं तो यह आपके पर डिपेंड करता है कि आप कौन सी मशीन यूज़ करना चाहते हैं अगर आपके पास पहले से यह मशीन है तो आप इसका यूज़ करके काम कर सकते हैं लेकिन इसमें आपको मैनाज ज्यादा करनी पड़ेगी थोड़ी सी ये फास्ट पॉर्शन हमने इसमें हीट प्रेस कर लिया आप इसमें सेकंड पॉर्शन इसका करेंगे देखे इसको प्रिंट होने के बाद ट्रास्फर होने के बाद हम आपको दोनों साइट का दिखाएंगे एक साइट से हमने हीट प्रेस किया 24 इंच वाई 16 इंच वाली हीट प्रेस मशिन से और एक हम साइट प्रिंट कर रहे हैं पंदरा इंच वाली मेशीन से तो देखिए आपको फरक नजर आ जाएगा कि इसमें प्रिंट आउट जो है लाइट ट्रांसफर हुआ है और बैक साइट जो हमने 16 भाई 24 से की थी उसमें प्रिंट आउट डार्क ट्रांसफर हुआ है क्योंकि वह 200 डिग्री में काम कर रहा था और यह 350 फेरनाइट में काम कर रहा है तो एराउंड यह 160 डिग्री यह 170 डिग्री यह शायद 150 डिग्री के इक्विलेंट आता है तो यह तीसरी बार हमने इसमें प्रिंट किया ट्रांसफर किया और देखिए अभी आपको दिखाएंगे कि वही जो ट्रांसफर हुआ है उसमें दोनों साइड में कितना फर्क है बाकि अगर आप चाहें तो थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो शायद इस साइड इस मशीन से भी आप अच्छा रिजर्ट ले पाएं तो यह आपके बड़ी बंड करता है कि आप कौन सी मशीन से काम करना चाहेंगे यह देखिए इसमें थोड़ा सा देखिए एक लाइन भी नज़र आ रही है थोड़ा सा वेरियेशन आ गया है क्योंकि हमने तीन बार किया इसको और फाइनल होने के बाद हम लोग इसको यह हमारा क्लिपिंग होने के बाद यह रिबन लैनियार्ड हमारा त्यार है बस अब यह पूरा रिबन हमारा त्यार हो गया है यह देखिए और इसी तरह से आप यह रिबन का काम कर सकते हैं तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और कमेंट करें